Hello students, आज हम exercise 7.1 करेंगे, इसका question number 1 हम देखेंगे, write the fraction representing the shaded portion, तो हमें इसका fraction गी हमें figures दी गई हैं और इनका हमें क्या लिखना है, fraction लिखना है, तो fraction हम क्या से लिखते हैं, नीचे हमारा क्या आता है, जो एक होता है numerator और एक होता है denominator, तो denominator में तो हमारा total आता है, और उपर क्या आता है, जितने पार्ट हमारे shaded portion है, मतलब ठीक है, shaded portion लिख सकते हैं, तो numerator और numerator, जैसे कि इस first diagram में हमें दिया गया है, ये एक triangle दिया गया है, इसके अंदर हमें triangle दिया गया है, तो हम देखेंगे कि ये कितने भागों में divided हैं, total कितने हैं, one, two, three, four, तो total कितने पार्ट होगा है, इसके four, total तो हम लिखेंगे क्या, नीचे four, right, four इसके पार्ट है, तो four हमने नीचे लिख लिख लिया, और ये कह रहा है कि shaded portion का fraction बताओ, तो shaded कितने हैं, एक और दो, दो ही तो है, तो हम लिखेंगे two, किके, तो two y four, और इसको हम solve कर लें, तो हम लिख सकते हैं, one y two, दो एक अम दो, और दो दो नी, चार, यानिकि one y, इसका answer क्या होगा है, one y two, right, ऐसे ही, हम next question, next part देखेंगे, इसका, इस part में हम किरेंगे, कितने पार्टों में divided है, ये one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, तो ये हमने करा हुआ है, नीचे कितने हैं, हमारे nine part है, और ये कह रहा है, हमें shaded का बताना है, तो shaded हमारे कितने है, एक, दो, three, four, five, six, seven, eight, तो हम उपर क्या लिख लेंगे, eight, तो eight by nine, ये इसका क्या हो गया, answer हो गया, right, अब हम next part देखेंगे, third part, third part में हम देखेंगे कि कितने हमारे पास है, total ये balls दी होई है, total balls कितनी है, एक, दो, three, four, five, six, seven, eight, तो नीचे कि हमारा क्या आता है, total, so total कितनी है, eight, अब eight में हम देखेंगे कि shaded कितनी है, shaded हमारी है, one, two, three, four, only हमारी four ही shaded है, बाकी ये सब खाली है, तो हम लिख देखेंगे उपर four, और जब हम इसको solve करेंगे, तो ये आ जाएगा हमारा one by two, ठीक है, तो इसका answer हो गया हमारा one by two, इसका answer, right, अब next part हम देखेंगे, fourth part, ये हमें एक ball दी गई है, तो ball में इसमें कितने part है, total कितने part है, one, two, three, four, तो ह उपर हम लिखेंगे, shaded portion, shaded portion हमारा कितना है, एक पार्ट में ही तो color हो रहा है, तो हम इसका answer लिख देखेंगे, one by four, इसका हो गया answer, one by four, अब next part हम इसका देखेंगे, fifth part, fifth part में क्या है, ये box बने हुए है, ये हम total count करेंगे, ये कितने है, one, two, three, four, five, six, seven, one, two, three, four, five, six, seven, तो नीचे तो हम लिख लेंगे, seven, नीचे क्या आता है, fraction में total आता है, तो total हम लिख लेंगे, seven, अब वो कह रहा है, shaded कितने है, one, two, three, इसी में तो color हो रहा है, तो हम लिख देगे, three by seven, तो इसका answer क्या हो जाएगा, three by seven, right, next part देखेंगे, six part, six parts में क्या बना हुआ है, flowers ब 12, three, six, three, nine, three, four, 12, तो नीचे हम लिख लेंगे, 12, ठीक है, और हमारे यह कह रहा है, shaded कितने हैं, तो shaded हम देखेंगे, केवल हमारे यह हैं, यह बाकी सब खाली है, यह shaded है, one, two, three, तो three by 12, और जब इसको हम solve करेंगे, तो क्या आएगा, one by four, three by four, तो answer इसका हो गया, one by four, ठी लिखेंगे, six part, seven part, seven part में हमें क्या दिया हुआ है, यह pencil दी गईगे, pencil दी गईगे, अब हम count करेंगे, इसका हमें fraction बताना है, कितना है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, total कितनी pencil है, ten, तो ten तो हम नीचे लिखेंगे, और shaded कितनी है, यह तो सारी ही shaded है, तो हैं कितनी है, total भी ten है, तो इसका answer क्या आजाएगा, one, ten बजा, one, तो इसका answer हो गया, one, right, अब हम देखेंगे, eighth part, eighth part में हम देखेंगे, कि यह triangle बने हुए है, तो count करेंगे, यह total कितने triangle है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, और nine, तो हम लिख लिखेंगे, नीचे, total हमारे nine है, और shaded कितने है, one, two, three, four, shaded हमारे कितने है, four, तो इसका answer हो गया, हमारा four by nine, right, अब यह flower बना हुआ है, तो इसको हम गिनेंगे, total हमारी कितनी है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, total कितनी इसकी कली है, जो flower की पतिया है, वो कितनी है, one, two, three, four, five, six, seven, eight, one, two, three, four, five, six, seven, eight, तो नीचे हम लिख लेंगे eight, और हमारी shaded कितनी है, one, two, three, और four, तो उपर लिख लेंगे हम four, अब जब four को eight से cut करेंगे, चार एकम चार, चार दो नी, आठी, यानि कि fraction हमारा क्या आगया, one, one, two, two, इसका answer हमारा क्या हो गया, one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, तो eight, eight नीचे आगया, अब देखेंगे, इसमें कि हमारा shaded portion कितना है, one, two, three, four, तो four, y, eight, और four, y, eight को हम cut, simple करेंगे, simplification करेंगे, इसका, चार एकम चार, चार दो नी, आठी, यानि कि one, y, two, तो इसका answer क्या हो गया हमारा, one, y, two, तो यही इस question का answer है, next question के लिए, हम लोग next video में मिलेंगे,